एक बार की बात है, एक छोटा सा लड़का था जिसका नाम राहुल था। वह रहता था एक छोटे से गांव में, जहां खेतों के हरे भरे मैदान और बड़े बड़े पेड़ थे। राहुल बहुत खुशहाल था और हर दिन खेलने और मस्ती करने के लिए उत्सुक रहता था। एक दिन राहुल के दादा ने उसे एक नया खिलौना दिया, एक छोटी सी लाल कार। राहुल बहुत खुश हुआ और वह पूरे दिन अपनी कार के साथ खेलता रहा। वह कार को अपने खिलौनों के शहर में चलाता था और अपने दोस्तों के साथ रेस लगाता था। एक शाम जब राहुल सोने जा रहा था, उसने अपनी कार को अपने बिस्तर के पास रखा। रात के अंधेरे में उसे लगा कि कार चल रही है। वह उठा और देखा कि कार उसके कमरे से बाहर जा रही है। राहुल दौड़ा और कार के पीछे भागने लगा। कार उसे एक खूबसूरत जंगल में ले गई। वहां राहुल ने कई छोटे छोटे जानवरों को देखा। वह एक छोटे से खरगोश से मिला, एक चंचल गिलहरी से खेला और एक सुंदर तितली को पकड़ने की कोशिश की। अचानक कार रुक गई। राहुल ने देखा कि एक बड़ा सा पेड़ उसके सामने है। पेड़ पर एक छोटा सा घर था। राहुल कार से उतरा और घर की ओर गया। घर के अंदर एक छोटा सा आदमी बैठा था। वह राहुल से मुस्कुराया और बोला, नमस्ते राहुल, मैं पेड़ों का राजा हूं। तुम्हारी कार मुझे तुम्हारे पास ले आई है। मैं तुम्हें एक जादुई उपहार देना चाहता हूं। राजा ने राहुल को एक छोटा सा पत्थर दिया। पत्थर को देखते ही राहुल के मन में एक खास सी खुशी हुई। राजा बोला, यह पत्थर तुम्हें कभी अकेला नहीं होने देगा। जब भी तुम उदास हो, इस पत्थर को देखो और सोचो कि तुम कितने भाग्यशाली हो। राहुल बहुत खुश हुआ और उसने पत्थर को अपने पास रख लिया। फिर वह कार में बैठ गया और वापस अपने घर चला गया। जब राहुल अपने कमरे में पहुंचा तो उसने देखा कि उसकी कार वहीं खड़ी है जहां उसने उसे रखा था। उसे लगा कि यह सब एक सपना था, लेकिन उसके हाथ में पत्थर था जो उसे याद दिलाता था कि वह एक जादुई यात्रा पर गया था। राहुल कभी भी उस रात को नहीं भूला। वह हमेशा अपने पत्थर को अपने पास रखता था और जब भी वह उदास होता, वह उस पर देखता था और याद करता था कि वह कितना भाग्यशाली।